तो स्वागत है आप सभी का SGClasses की साइंस क्लास में। आज हम फिर से अपने टॉपिक को कंटिन्यू करने जा रहे हैं, साउंड। दोस्तों एक बार एक मिनट में हम रिवाइज करेंगे कि साउंड में हमने क्या-क्या पढ़ लिया था अब तक। अब तक दोस्तों हमने पढ़ा साउंड में स्पीड ऑफ साउंड, तीन तरह के साउंड पढ़े थे, तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तीन तरह के हमने जो रेंज पढ़ी थी फ्रिक्वेंसी की, 20 से 20 किलो हर्ट्ज। दोस्तों 20,000 हर्ट्ज को 20 किलो हर्ट्ज भी लिख सकते हैं, ये बात आप याद रखिएगा। ये हुई हमारी अल्ट्रासोनिक, जो मैंने आपको बताया था पराश्रव, पराश्रव्य। दोस्तों एक बार शॉर्ट में ये रिवाइज हो रहा है क्योंकि विस्तार में हम इसे पढ़ चुके हैं। ये हुई हमारी अल्ट्रासोनिक और ये हुई हमारी इंफ्रासोनिक, यानी कि इंफ्रासोनिक यानी कि अपश्रव्य तरंगें दोस्तों साउंड में, जो कि 20,000 हर्ट्ज से नीचे होती हैं। ये ऑडिबल रेंज जो हम सुन पाते हैं। और दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, 0 से 120 डीबी जब हम डेसिबल की बात करें, ये मैं आज आपको पढ़ाऊंगा, डेसिबल भी यूनिट होती है साउंड को मापने की, लाउडनेस को मापने की। अल्ट्रासोनिक पराश्रव्य होती है 20,000 हर्ट्ज से ऊपर। दोस्तों 20,000 हर्ट्ज से ऊपर मैंने इंफ्रासोनिक आपको बताया था, एलिफेंट, वॉल्केनो बड़े ऑब्जेक्ट से निकलती है, 20,000 हर्ट्ज से नीचे वॉल्केनो, एलिफेंट और आप देखिए उससे बड़े ऑब्जेक्ट से यानी व्हेल से, व्हेल मछली, ब्लू व्हेल आपको बताया गया था कि इंफ्रासोनिक साउंड निकलता है। दोस्तों अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स कहाँ से प्रोड्यूस होती हैं? छोटे ऑब्जेक्ट से, जैसे कैट, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, डॉग, दोस्तों बैट। बैट को दोस्तों अच्छे से अच्छे से पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चमगादड़, बैट को चम, बैट बोलते हैं चमगादड़ को। चमगादड़ अल्ट्रासोनिक वेव्स सुन भी पाता है और प्रोड्यूस भी करता है। क्वेश्चन आया है प्रीवियस पेपर में, रेलवे में दिया है क्वेश्चन कि बैट चमगादड़ रात के समय कैसे उड़ पाते हैं जबकि वह रात को देख नहीं पाते। तो चमगादड़ रात के समय अल्ट्रासोनिक वेव्स उत्पन्न करते हैं, they produce ultrasonic waves due to which they travel at night. वो रात को इसीलिए चल पाते हैं दोस्तों क्योंकि वो अल्ट्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करते हैं, पैदा करते हैं, जनरेट करते हैं। तो और दोस्तों अल्ट्रासोनिक वेव्स डॉल्फिन, डॉल्फिन लगभग एक हजार एक लाख हर्ट्ज तक डॉल्फिन के जो बोलती है उसका साउंड लगभग 1 लाख हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी उसकी होती है। अब दोस्तों हमने पढ़ा था कि स्पीड ऑफ साउंड, अल्ट्रासोनिक के यूजेस पढ़े थे, वो आप पढ़ लीजिएगा। Speed of sound directly proportional to elasticity, ठीक है दोस्तों, इलास्टिसिटी। और ये शॉर्ट में मैं लिख रहा हूँ, स्पीड ऑफ साउंड किस पे डिपेंड करता है, स्पीड पढ़ी थी हमने, और डेंसिटी पे डिपेंड करता है speed of sound, speed of sound density पर डिपेंड करता है।
उसके बाद दोस्तों स्पीड ऑफ साउंड किस पे, वेवलेंथ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। स्पीड ऑफ साउंड उसकी तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य पे, तरंग दैर्घ्य आधी तो स्पीड ऑफ साउंड आधा, तरंग दैर्घ्य डबल तो स्पीड ऑफ साउंड डबल हो जाता है। दोस्तों उसके बाद स्पीड ऑफ साउंड किस पे डिपेंड नहीं करता, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करता। ठीक है दोस्तों, ये फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड नहीं करता। स्पीड ऑफ साउंड जो होता है वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ता है, अगर टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ता है तो साउंड की स्पीड एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के बढ़ने से साउंड की स्पीड 0.67 मीटर पर सेकंड बढ़ जाती है। और अगर दोस्तों स्पीड किस पे डिपेंड करती है, स्पीड जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, ह्यूमिडिटी के। तो ह्यूमिड एयर जो होती है, ह्यूमिडिटी जब बढ़ती है तो ये भी स्पीड भी बढ़ती है। क्यों? अब मैंने गैसेस का बताया था दोस्तों कि जो गैस जितनी ज़्यादा घनत्व होगा, जितनी ज़्यादा भारी होगी, उसमें स्पीड ऑफ साउंड उतना कम होगा। गैसेस में उल्टा हो जाता है। क्यों? एडियाबैटिक कांस्टेंट मैंने बताया था, प्रेशर बाय डेंसिटी, और एडियाबैटिक एक्सपोनेंट आपको बताया था, यानी रुद्धोष्म घातांक सी पी बाय सी वी। तो दोस्तों इसी, क्योंकि हल्की एयर में गैस तेज चलती है, इसलिए एक बात याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है कि humid air, humid air dry air से भारी होती है या हल्की होती है। तो बच्चे क्या करेंगे कि एयर में वेपर्स आ गए तो वो भारी हो गई, नहीं, एयर्स में अगर वेपर्स की मात्रा बढ़ती है तो वो हल्की हो जाती है। Humid air is less dense, humid air is less dense than dry air. ये बात याद रखिएगा कि वाष्प जैसे जैसे हवा में बढ़ता है उसका घनत्व क्या होता है, घटता है। तो दोस्तों ये हमारा स्पीड ऑफ साउंड अब तक रिवाइज हो गया। अब दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझने का प्रयास कीजिएगा कि जब साउंड की बात हो रही हो तो फ्रीक्वेंसी क्या है, फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति, और जब साउंड की बात हो रही हो तो एम्पलीट्यूड क्या होता है यानी आयाम। दोनों अलग बातें हैं दोस्तों। अगर बात फ्रीक्वेंसी की हो तो number of cycles per second frequency कहलाती है, यानी एक सेकंड में पर यूनिट टाइम में कितना वाइब्रेशन किया पार्टिकल ने, कितना ऊपर नीचे गया पार्टिकल। वाइब्रेशन समझ गए आप, वाइब्रेशन ने कितना कितना वन सेकंड में ऑसिलेशंस किया, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, फ्रीक्वेंसी। और एम्पलीट्यूड किसे कहते हैं कि मीन पोजीशन से कितनी दूर तक वाइब्रेट किया, कितना वाइब्रेट किया, दूर भले ज़्यादा हो भले कम हो, उसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं, कितनी दूर तक वाइब्रेट किया। देखिए जब मैं फ्रीक्वेंसी की बात करूंगा तो कितनी बार वाइब्रेट किया उसने एक सेकंड में, वो हुई फ्रीक्वेंसी। और ये मीन पोजीशन, ये मीन पोजीशन यानी उसने इक्विलिब्रियम पोजीशन या मीन पोजीशन से कितनी दूर तक वाइब्रेट किया, ये हुई हमारी एम्पलीट्यूड। कितनी बार किया वाइब्रेशन, वो हुई फ्रीक्वेंसी, और कितना दूर तक डिस्प्लेस हुआ पार्टिकल। देखिए पार्टिकल यहाँ से चला था, यहाँ पहुँचा, मतलब मैक्सिमम इतना डिस्प्लेसमेंट हुआ, इतना विस्थापन हुआ उसका, यानी कितनी दूर तक विस्थापित हुआ। एम्पलीट्यूड की मैंने आपको पढ़ाया था वेव्स में कि displacement of particle from mean position is known as amplitude. Amplitude यही तो होता है दोस्तों, distance displacement of particle from mean position is known as amplitude. तो दोस्तों मीन एम्पलीट्यूड आप एक बार सरल भाषा में समझेंगे कि अगर साउंड की फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है या घट रही है तो साउंड पर क्या प्रभाव पड़ेगा। साउंड पर क्या प्रभाव पड़ेगा दोस्तों? अगर साउंड की फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो साउंड तीखा होगा। फ्रीक्वेंसी बढ़ने का मतलब तीखा होना। मान लीजिए मेरी आवाज़ अभी अभी मैं बोल रहा हूँ, मेरी आवाज़ फोर्थ रो तक जा रही है, चौथी रो तक, चौथी पंक्ति तक जा रही है। फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से मेरी आवाज़ पांचवी रो तक नहीं जाएगी, मेरी आवाज़ चौथी रो तक ही जाएगी। अगर मैं आवृत्ति बढ़ा दूं, आवाज़ की आवृत्ति को बढ़ा दूं अपनी, मैं अपनी साउंड की आवृत्ति बढ़ाऊं तो आवाज़ तीखी हो जाएगी, आवाज़ तीखी हो जाएगी, सुनने वालों को खराब लगेगा कि सर बहुत तीखा बोल रहे हैं, लेकिन दोस्तों वो पांचवी पंक्ति में आवाज़ नहीं जाएगी। तो फ्रीक्वेंसी का मतलब दूर तक आवाज़ जाना नहीं, फ्रीक्वेंसी बढ़ने या घटने का मतलब आवाज़ तीखी है या आवाज़ नर्म है। ठीक है दोस्तों, शार्प और श्रिल साउंड या ग्रेव और डल साउंड, ये अभी हम आपको पिच में भी बताएंगे, पिच ऑफ साउंड में। तो दोस्तों फ्रीक्वेंसी को याद रखिएगा, मतलब तीखापन। आवाज़ तीखी हो रही है फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, आवाज़ नरम हो रही है फ्रीक्वेंसी घट रही है। अब दोस्तों एम्पलीट्यूड, चौथी रो तक मेरी आवाज़ जा रही थी पर क्लासरूम बहुत बड़ा है। ठीक है दोस्तों, SGClasses का क्लासरूम बहुत बड़ा है, बच्चों को पीछे तक आवाज़ जानी है। तो मैंने क्या किया, मेरी आवाज़ चौथी रो तक जा रही थी, मैंने ये माइक्रोफोन लगाया। क्या है ये, what is this? ये एम्पलीफायर है, ये एम्पलीफाई कर रहा है मेरी आवाज़ को, मेरी आवाज़ को एम्पलीफाई कर रहा है, मेरी लाउडनेस बढ़ा रहा है। क्या कर रहा है ये, इसने इन तरंगों को क्या किया, मेरी जो तरंगे हैं साउंड की उनको बड़ा कर दिया, डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम मीन पोजीशन ज़्यादा हो गया। अब जब मैंने एम्पलीफायर लगा लिया, एम्पलीफाई कर लिया आवाज़ को, आवाज़ दूर तक चली गई। तो दोस्तों याद रखिएगा, जब भी एम्पलीट्यूड बढ़ता है तो आवाज़ की इंटेंसिटी बढ़ जाती है, लाउडनेस बढ़ती है, दूर तक आवाज़ जाएगी। जब फ्रीक्वेंसी बढ़ती है तो दूर तक आवाज़ नहीं जाती, आवाज़ तीखी हो जाती है। आवाज़ तीखी और नर्म की बात होगी, अगर आवाज़ तीखी होगी या नर्म होगी तो फ्रीक्वेंसी आवृत्ति की बात हो रही है। ठीक है दोस्तों, ये बात याद रखिएगा। और अगर आवाज़ लाउड होगी, तेज़ होगी, तो बात हो रही है एम्पलीट्यूड की।
दोस्तों अब हम पढ़ने जा रहे हैं, पहले हमने पढ़ा था स्पीड ऑफ साउंड, दूसरा हमने पढ़ लिया उसके सारे फैक्टर्स पढ़े, दूसरा हमने समझ लिया फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड कैसे वर्क करते हैं साउंड के साथ में। अब हम पढ़ने जा रहे हैं थर्ड टॉपिक साउंड का, बड़ा इंपॉर्टेंट, जिसे हम क्या कहते हैं, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ साउंड। कैसे बिहेव करता है साउंड, उसकी कैरेक्टरिस्टिक, उसकी खासियत क्या होती है, कैरेक्टरिस्टिक्स, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड। तो दोस्तों कैरेक्टरिस्टिक ऑफ साउंड में सबसे पहली बात क्या आती है, सबसे पहली जो बात आती है वो आती है इंटेंसिटी ऑफ साउंड। दोस्तों बैट वाला एग्जांपल याद रखिएगा, एग्जाम में सीधा पूछ लिया जाता है कि बैट रात को कैसे चल पाता है, चमगादड़, तो अल्ट्रासोनिक वे, वेव्स वो प्रोवाइड, वो प्रोड्यूस करता है। मॉस्किटो, मच्छर भी अल्ट्रासोनिक वेव्स ही प्रोड्यूस करते हैं, मॉस्किटो अल्ट्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करते हैं। अब दोस्तों इंटेंसिटी ऑफ साउंड यानी साउंड की तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ साउंड यानी साउंड की तीव्रता, ये क्या होती है? स्पेस में किसी भी पॉइंट पर इंटेंसिटी ऑफ साउंड क्या होगा दोस्तों? स्पेस में किसी भी पॉइंट पर, मान लो मैंने बोला, मैंने बोला और यहाँ तक मेरी तरंग गई, तो इसी पॉइंट पर जहाँ मेरी उंगली है इस पॉइंट पर क्या होगी इंटेंसिटी साउंड की, कि यहाँ के पर मीटर स्क्वायर एरिया से कितनी एनर्जी पास हो रही है एक सेकंड में, यूनिट टाइम में, यानी एनर्जी, एनर्जी लिख देते हैं point in space, at point in space, space में किसी भी पॉइंट पर तीव्रता क्या होगी आवाज की, energy passing per unit area, energy passing per unit area, per unit area, यानी एक मीटर स्क्वायर एरिया में से, मान लीजिए एरिया एक मीटर स्क्वायर है और ये साउंड की तरंगे आ रही हैं, साउंड की तरंगे यानी कितनी तरंगे एक मीटर स्क्वायर एरिया से एक सेकंड में पार होती हैं, उसी को हम कहते हैं साउंड की तीव्रता। समझने के लिए था कि अगर कोई पूछे कि साउंड की तीव्रता क्या होती है, तो ध्वनि तरंगों का एक मीटर किसी भी पॉइंट पर ध्वनि तरंगों का एक मीटर स्क्वायर से एक सेकंड में जितनी तरंगें, अमाउंट ऑफ एनर्जी, जितनी ऊर्जा गुजर जाती है, उसी को इंटेंसिटी ऑफ साउंड कहते हैं। Passing per unit area per unit time, एक सेकंड में एक यूनिट एरिया से, एक मीटर स्क्वायर एरिया से जितनी ऊर्जा गुजर जाती है, जितनी एनर्जी पास कर जाती है, amount of energy passing through per unit area per unit time is known as intensity of sound. ध्वनि की तीव्रता, जितनी ऊर्जा एक मीटर स्क्वायर स्पेस में किसी भी पॉइंट पर ध्वनि की तीव्रता एक मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल से जितनी ऊर्जा एक सेकंड में पास कर जाती है, गुजर जाती है, उसे हम उसकी ध्वनि की तीव्रता कहते हैं। अब दोस्तों ये बात हुई इंटेंसिटी ऑफ साउंड की। पूछ लेते हैं कि इंटेंसिटी ऑफ साउंड की एसआई यूनिट क्या होती है।
सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट जो होती है इंटेंसिटी ऑफ साउंड की ऐसा यूनिट होती है वॉट, कितनी एनर्जी, वॉट पर मीटर स्क्वायर, यानी कितनी एनर्जी कितने मीटर स्क्वायर से गुजर गई, कितनी पावर कितने मीटर स्क्वायर से गुजरी, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, उसी को कहते हैं इंटेंसिटी ऑफ साउंड। और इंटेंसिटी ऑफ साउंड कहते हैं वॉट बाय मीटर स्क्वायर को। अब दोस्तों इंटेंसिटी ऑफ साउंड किस चीज़ पे डिपेंड करता है ये देख लीजिए आप। इंटेंसिटी ऑफ साउंड किस पे डिपेंड करता है, देखिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि क्रमानुपाती होता है। क्रमानुपाती होता है किसके, स्क्वायर ऑफ फ्रीक्वेंसी के। स्क्वायर ऑफ फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति जितनी ज़्यादा होगी उतनी तीव्र, आवृत्ति जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही तीव्र इंटेंसिटी ऑफ तीव्रता बोल रहा हूँ, जितनी तीखी आवाज़ होगी उतनी तीव्र आवाज़ होगी, बस जितनी तीव्र उतनी तीखी। दूसरी बात, directly proportional to square of amplitude, आयाम के भी, आयाम यानी तेज और तीखी दोनों पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। जितनी तेज बोलोगे उतनी तीव्र आवाज होगी, जितनी तीखी उतनी ते उतनी तीव्र, जितनी तेज उतनी तीव्र, यानी तीव्रता दोनों पर डिपेंड करती है। फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से इंटेंसिटी ऑफ साउंड बढ़ता है। क्वेश्चन ऐसे आता है एग्जाम में कि if we increase the intensity of sound, यदि हम किसी ध्वनि की तीव्रता को बढ़ा दें तो उसकी फ्रीक्वेंसी हम बोलेंगे बढ़ जाएगी, यदि हम किसी ध्वनि की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दें तो उसकी तीव्रता बढ़ जाएगी। फिर अगर हम किसी ध्वनि का आयाम बढ़ा दें, एम्पलीट्यूड बढ़ा दें, तो उसकी तीव्रता बढ़ जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से क्वेश्चन कंसेप्चुअल एग्जाम में आते हैं कि ध्वनि तरंगों की तीव्रता को बढ़ाने से फ्रीक्वेंसी पे क्या असर होता है, एम्पलीट्यूड पे क्या असर होता है, वेवलेंथ बढ़ा दूं अगर साउंड का तो उसकी स्पीड पे क्या असर होता है, तो स्पीड ऑफ साउंड बढ़ जाता है, मैंने आपको बताया था। और फ्रीक्वेंसी बढ़ा दूं अगर साउंड का तो उसकी स्पीड पर कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि frequency is independent of, speed of sound is independent of frequency of wave. तो दोस्तों इन्वर्सली, अब ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसके होता है, यानी विरुद्ध क्रमानुपाती किसके होता है, square of distance between, square of distance between, square of distance between point and source, point and source, square of distance between point and source. किसी पॉइंट और सोर्स में कितनी दूरी है। मान लीजिए यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ, मैंने अपनी फ्रीक्वेंसी भी बढ़ा दी, एम्पलीट्यूड भी बढ़ा दिया, और आप मेरे पास बैठे थे, तो आपको क्या होगा, तीव्रता ज़्यादा हो जाएगी साउंड की। लेकिन अब क्या होने लगा, आप मुझसे दूर जाने लगे, क्या हो रहा है? Square of distance between them के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। यानी पॉइंट जो बोल रहा है वो सोर्स है, मैं बोल रहा हूँ, मैं सोर्स हूँ, मुझसे आवाज़ निकल रही है, और पॉइंट क्या है? आप हो, जहाँ तक आवाज़ जा रही है, और आप दूर जाते जा रहे हो। मैंने मैंने फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड दोनों बढ़ाया तो तीव्रता बढ़ गई, आपको तेज़ सुनाई देने लगा और तीखा सुनाई देने लगा। लेकिन जैसे जैसे आप मुझसे दूर जाते जाओगे, इतने के बावजूद भी आप उठकर क्लास से दूर जाते जाओगे तो मेरी आवाज़ क्या हो जाएगी? अब क्या हो रहा है? दूरी बढ़ रही है सोर्स में और पॉइंट में। आप पॉइंट में सोर्स, सोर्स और पॉइंट में जब दूरी बढ़ती है तो क्या होता है? इंटेंसिटी ऑफ साउंड घट जाता है, तीव्रता साउंड की घट जाएगी। आप दूर जाते जाएंगे तो साउंड की तीव्रता घटती चली जाएगी, इंटेंसिटी ऑफ साउंड घट जाएगा। अब दोस्तों इंटेंसिटी ऑफ साउंड डिपेंड करता है square of frequency, square of amplitude और square of distance of point and source. अब दोस्तों इंटेंसिटी असल में करता क्या है? इंटेंसिटी लाउडनेस यानी कितनी तेज आवाज़ है, क्या बताता है इंटेंसिटी? इंटेंसिटी हमें बताता है कि due to intensity a sound appears. Intensity के कारण ही क्या होता है, तीव्रता के कारण ही, इंटेंसिटी इसी के कारण ही कोई साउंड हमें लाउडर और कैसा, हमें तेज और कैसा सुनाई देता है, फैंट, तीखा। जैसे जैसे मैंने क्या बताया, अगर इंटेंसिटी बढ़ेगी तो ये दोनों चीज़ें बढ़ेंगी, आवृत्ति और आयाम दोनों बढ़ेगा, और दोनों बढ़ेगा तो लाउडर, लाउड किससे होती है? एम्पलीट्यूड से। आवाज़ तेज किससे होती है? मैंने बताया एम्पलीट्यूड से। और फेंट किससे होती है? तीखी। फेंट मीन्स तीखी, faint shrill sound, sharp sound, sharp और श्रिल साउंड किससे आता है? फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से। तो दोस्तों लाउडर और फेंट, फेंटर जो साउंड होता है वो किसके कारण होता है? इंटेंसिटी के कारण। अब दोस्तों हमारे ईयर पे भी डिपेंड करता है कि कहीं हमें सुनने में दिक्कत तो नहीं है। तो जो भी ये हमारा सेंस ऑर्गन है, आई ईयर हमारा क्या है? Sense organ. तो जो ईयर हमारा सेंस ऑर्गन है ये क्या करता है? साउंड को रिसीव करता है। कोई बोलता है तो साउंड रिसीव होता है। तो जब साउंड रिसीव होता है कि तो उसे हम क्या बोलते हैं? लाउडनेस। जो साउंड हमारा ईयर रिसीव करता है उसे किस में नापते हैं? कितने किलोग्राम आवाज़ आ गई ऐसे नापेंगे, कितने मीटर आवाज़ आ गई ऐसे नापेंगे? नहीं दोस्तों, साउंड को मेज़र करते हैं लाउडनेस में। तो आप लिखिए कि sound produced by ear, sound perceived by ear बहुत इंपॉर्टेंट है। साउंड परसीव्ड बाय ईयर, हमारे कानों के द्वारा जो परसीव्ड किया गया साउंड है इज मेजर इन, किसमें नापते हैं? आ सकता है क्वेश्चन कि sound perceived by ear is measured in, is measured in loudness. उसे हम क्या बोलते हैं? लाउडनेस।
उसे हम बोलते हैं लाउडनेस, यानी शोरगुल कितना हो रहा है वही है लाउडनेस। तो ईयर के द्वारा परसीव की जाने वाली आवाज़ को किसमें मापा जाता है? लाउडनेस में। बहुत इंपॉर्टेंट है इस लाउडनेस की यूनिट। तो यूनिट ऑफ लाउडनेस क्या होती है? यूनिट ऑफ लाउडनेस ये होती है दोस्तों बेल। यूनिट ऑफ लाउडनेस क्या होती है? BE. दोस्तों इसको लिखिए B E double L, bell. अब प्रैक्टिकल यूनिट, एक और यूनिट होती है इसकी, प्रैक्टिकल यूनिट इसकी होती है दोस्तों लाउडनेस की डेसिबल, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, बहुत ज़्यादा ये डेसिबल पूछा जाता है। तो नोट करिए कि एक बेल में 10 डेसिबल, डीबी से डिनोट करते हैं डेसिबल को, तो एक बेल में 10 डेसिबल होते हैं, एक बेल में 10 डेसिबल होते हैं। आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि बताइए अगर आप ट्रैफिक में खड़े हैं, ट्रैफिक में कितने डेसिबल का साउंड होता है, एक आदमी नॉर्मली कितने डेसिबल का साउंड सुन सकता है, नॉर्मल बातचीत में कितने डेसिबल साउंड होता है, तेज़ आवाज़ में कोई बात करे तो कितने डेसिबल साउंड होता है, एयरक्राफ्ट उड़ते हैं तो कितने डेसिबल साउंड होता है। ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं जिन्हें हम आज आपसे डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो एक बेल में 10 डेसिबल होते हैं, ये बात याद रखिएगा। लाउडनेस जो हमारे कान पर साउंड रिसीव होता है उसको नापा जाता है लाउडनेस में। लाउडनेस की यूनिट होती है बेल, बेल की प्रैक्टिकल यूनिट होती है लाउडनेस की डेसिबल, एक बेल में 10 डेसिबल। और एक और यूनिट होती है लाउडनेस की, यूनिट ऑफ लाउडनेस। दोस्तों विस्तार से पढ़ेंगे टॉपिक को तो एग्जाम में आपका क्वेश्चन छूटने का चांस कम हो जाएगा। फोन, एक लाउडनेस की यूनिट होती है दोस्तों phone, phone is a unit of loudness. तो तीन यूनिट बता दी, बेल, डेसिबल एंड लाउडनेस, ये तीनों आपको अच्छे से करनी है। अब दोस्तों हम डेसिबल के ऊपर कुछ बात कर लेते हैं कि अगर आपको कहा जाए कि नॉर्मल आप जो सांस लेते हैं वह कितने डेसिबल आवाज़ आती है। जब आप रात में सांस लेते हैं, भाई दिन में तो सांस कोई लेगा अगर तो सुनाई नहीं देगा क्योंकि उससे ज़्यादा डेसिबल का साउंड आसपास होता है और शोर होता है, शोर में सांस सुनाई नहीं देगी। लेकिन रात में जब आपके बगल में कोई सो रहा हो और आपको नींद ना आई हो तो आपने ऑब्जर्व किया होगा कि सांस की आवाज़ें आती हैं। तो कितना डेसिबल साउंड होता है सांस लेने में? जब हम सांस लेते हैं तो 10 डेसिबल का साउंड आता है। ये क्वेश्चन आ चुका है एसएससी में भी और रेलवे में भी। तो दोस्तों ब्रीदिंग में हम 10 डेसिबल का साउंड उत्पन्न करते हैं। जब हम नॉर्मल बातचीत करते हैं, नॉर्मल टॉकिंग करते हैं, धीरे धीरे आराम से घर में बैठ के बात कर रहे हैं, किसी से भी बात करते हैं, तो नॉर्मल कन्वर्सेशन दोस्तों कितने डीबी पर होता है? ये क्वेश्चन आया हुआ है नॉर्मल कन्वर्सेशन।
नॉर्मल कन्वर्सेशन हमारा होता है दोस्तों लगभग 40 डीबी से 50 डीबी, बस 50 डीबी पर नॉर्मल कन्वर्सेशन होता है। 40 से 50 डीबी नॉर्मल कन्वर्सेशन। सांस लेंगे 10 डीबी, नॉर्मल कन्वर्सेशन, नॉर्मल बातचीत करेंगे तो 40 से 50 डीबी। अब दोस्तों तेज तेज कोई आदमी लाउडर बात करता है, जब louder conversation, louder louder conversation करता है कोई आदमी, तो बताइए कितने डीबी का साउंड होता है? लगभग 60 डीबी। तेज तेज बात करेगा तो 60 डीबी तक आवाज़ आती है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कि कितना साउंड ह्यूमन आई सुन सकता है, ह्यूमन आई कितना साउंड सुन सकता है, मतलब किस रेंज के बाद ह्यूमन आई को समझ में आना बंद हो जाता है, ह्यूमन ईयर्स को, सॉरी ईयर्स को सुनना बंद हो जाता है, किस मतलब समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों समझ में नहीं आता है, नॉट अंडरस्टैंड आफ्टर, समझ में नहीं आता है कब, जब 85 डेसिबल के साउंड पर। ये क्वेश्चन रेलवे में आया हुआ है कि 85 डेसिबल के बाद में आदमी को सुनना बंद, मतलब समझ में आना बंद हो जाता है। सुन तो लेता है वो पर समझ में बातें आती नहीं। पिचासी डेसिबल आप याद रखेंगे कि अंडरस्टैंड होना बंद हो जाता है, बात समझ में नहीं आती पिचासी डेसिबल के बाद। अब दोस्तों एक रेंज और होती है पिचासी डेसिबल के बाद, ट्रैफिक के अंदर जब आप ट्रैफिक लाइट पे खड़े होते हो, ट्रैफिक लाइट पर कितने डेसिबल का साउंड होता है जिसमें आपको फ़ोन की आवाज़ सुनाई नहीं देती, अगर किसी का फ़ोन आ जाए तो आप उठा के सुन नहीं सकते। तो दोस्तों 90 डेसिबल का साउंड ट्रैफिक लाइट में होता है, 90 डेसिबल का। और दोस्तों ट्रैफिक लाइट में 90 डेसिबल का हुआ तो दोस्तों अब पूछते हैं कि इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज़ में कितना होता है साउंड। तो इंडस्ट्रीज़ एक नॉर्मल रेंज है, इंडस्ट्रीज़ में 110 डीबी का। आप इसको रिवाइज करते रहिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछते हैं। ऑटो हॉर्न, ऑटो वाला ठीक आपके पीछे है और हॉर्न बजाए, हॉर्न बजाए तो आप देखते हैं कितनी इरिटेशन हो जाती है कान में कि हॉर्न मत बजाओ यार, हम जा रहे हैं। तो अगर कोई पीछे से हॉर्न बजाता है ऑटो का, तो हॉर्न में कितना कितना डेसिबल का साउंड होता है, 120 डीबी। और दोस्तों ऑटो हॉर्न में भी, और जो स्टोन क्रशर आते हैं, जो हैमर मशीन्स आती हैं जिनसे चट्टानें तोड़ी जाती हैं, हैमर मशीन्स, तो वो भी और इत, इतना ही साउंड क्रिएट करते हैं। दोस्तों एयरक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट यानी जेट्स जो उड़ते हैं, जेट्स, ये लगभग 140 से 160 डीबी, 140 से 160 डीबी। ये हुई बात एयरक्राफ्ट्स की। और दोस्तों एयरक्राफ्ट से सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो नॉइस होती है वो होती है न्यूक्लियर न्यूक्लियर ब्लास्ट जो होते हैं ना, एक्सप्लोजन्स, न्यूक्लियर ब्लास्ट में 240 डेसिबल, मतलब ये तो हम सुन लें तो कहानी फट बहरे हो जाएंगे। पिचासी के बाद सुनने की क्षमता खत्म हो जाती है आदमी की, वो फिर शोर में कन्वर्ट हो जाता है, जो भी बोला जाता है वो शोर होता है, उसे आदमी सुन नहीं सकता। 60 में तेज आवाज़, 40 में नर्म आवाज़, 10 डीबी पे सांस लेना, 110 पे इंडस्ट्रीज, 120 पे जेट्स, 140 पे आपका, 120 पे ऑटो हॉर्न, हैमर मशीन, 140 से 160 जेट्स और 240 पे हमारा न्यूक्लियर एक्सप्लोजन। अब दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है एक, एक चीज़ समझ लें, पिच। पिच क्या होता है, यानी स्वर मान, किसी साउंड की पिच क्या होती है। पिच बस वही, पिच एक ऐसा पैमाना है, एक ऐसा पैरामीटर है जिससे हम ये पता करते हैं कि साउंड नर्म है या तीखा है। दो चीज़ें क्या, क्या पता करते हैं कि शार्प साउंड है या ग्रेव या डल साउंड है। बस पिच से मालूम, कुछ डेफिनेशंस तो बुक में लिखी हैं, आप समझ लीजिए कि आवाज़ तीखी है या नर्म आवाज़ है, उसे ही हम कहते हैं कि यार हाई पिच साउंड है या लो पिच। जब कोई हमसे तेज़ आवाज़ में बात करने लगता है, थोड़ी तीखी आवाज़ में, हम कहते हैं अपनी पिच ज़रा लो कीजिए, प्लीज़ लो पिच में बात कीजिए। तो लो पिच का मतलब थोड़ा नरमाई से बात कीजिए, विनम्रता से बात कीजिए। तो शार्प मतलब तीखी आवाज़। ये क्या होता है? पिच वह कैरेक्टरिस्टिक है साउंड की, इसे हम इस तरह कहेंगे, pitch is that characteristic of sound, वह खासियत है साउंड की जिसके कारण हम नर्म और तीखी आवाज़ में फ़र्क कर पाते हैं। Pitch is that characteristic of sound which by which we can distinguish between sharp और श्रिल साउंड और ग्रेव और डल साउंड। तो ग्रेव मतलब नर्म आवाज़, ये हुई नर्म आवाज़। तो पिच ज़्यादा होने का मतलब क्या हुआ? पिच ज़्यादा होने का मतलब है दोस्तों फ्रीक्वेंसी ज़्यादा, तीखी आवाज़। बस यही पूछते हैं कि अगर किसी आवाज़ की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी जाए, पिच बढ़ा दी जाए, इन दोनों को रिलेट करते हैं कि यदि किसी साउंड की वेव्स की पिच को बढ़ा दिया जाए तो उसकी फ्रीक्वेंसी आप कहेंगे बढ़ जाएगी, और अगर पिच को घटा दिया जाए तो फ्रीक्वेंसी घट जाएगी। बस यही संबंध है, पिच घट जाएगी तो फ्रीक्वेंसी भी दोस्तों घट जाएगी। अब दोस्तों एक बात आती है क्वालिटी, साउंड की क्वालिटी कैसी है। दोनों साउंड एक ही जैसे हैं, एक ही इंटेंसिटी है, एक ही फ्रीक्वेंसी है, दो जगह से साउंड आ रहे हैं, दो जगह से साउंड आ रहे हैं, एक जगह से साउंड आ रहा है और दूसरी जगह से भी साउंड आ रहा है, दोनों की इंटेंसिटी भी सेम, दोनों की फ्रीक्वेंसी भी सेम है, तो भी उनकी क्वालिटी में डिफरेंट होता है। आप कहते हैं ना कि साउंड की क्वालिटी अच्छी नहीं है यार, ये थोड़ी फटी हुई आवाज़ आ रही है, दैट इज़ कॉल्ड ओवरटोन्स। आप जब भी स्ट्रिंग को खींचते हैं गिटार की या किसी भी चीज़ की, रबड़ को तान के थोड़ा खींचेंगे तो उसमें से आवाज़ आती है, तड़ंग करके आवाज़ आएगी। तो वही आवाज़ क्या है, जब, जब फंडामेंटल जो ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी है उससे बड़ी फ्रीक्वेंसी उसके ऊपर आ जाती है तो उसको हम क्या कहते हैं, क्वालिटी ऑफ साउंड। क्वालिटी क्या होता है, ये डिपेंड करता है नंबर ये किस पे डिपेंड करता है? नंबर, क्वालिटी ऑफ साउंड कब बढ़ता है? जब नंबर, फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी ऑफ ओवरटोन बढ़ता है। Number, frequency and intensity of overtone बढ़ता है, तीव्रता बढ़ती है ओवरटोन्स की। ओवरटोन्स क्या? जब दो फ्रीक्वेंसी एक दूसरे को ओवरटेक करती हैं, ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी के ऊपर कोई फ्रीक्वेंसी आ जाती है, that is called intensity of overtones. आप मेरी आवाज़ को दबा दो, आप तेज़ तेज़ बोलने लग जाओ, दैट इज कॉल्ड ओवरटोन। आपने मेरी टोन से ऊपर एक टोन, टोन रख दी तो मेरी आवाज़ दब गई और आपकी आवाज़ सुनाई दे गई। तो दोस्तों दोनों की आवाज़ मिक्स हो जाती है, इसलिए क्वालिटी ऑफ साउंड ख़राब हो जाता है। और एक जगह से एक ही फ्रीक्वेंसी का साउंड आ रहा है, दैट इज कॉल्ड उसकी क्वालिटी अच्छी है। अब दोस्तों क्वालिटी के बाद में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है इको, प्रतिध्वनि। आज का लास्ट टॉपिक ये लेंगे प्रतिध्वनि। इसको समझ लीजिए कुछ नहीं होता, जैसे लाइट ऑब्जेक्ट से टकराती है, प्रकाश किसी ऑब्जेक्ट से टकराता है, शीशे से टकरा के आपकी आंख पर पड़ता है, आपको चमक समझ में आती है, that is called reflection of light. ऐसे ही रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड होता है बड़े ऑब्जेक्ट से। रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, जब साउंड आप बोलें और किसी बड़े ऑब्जेक्ट से टकराकर वो वापस आए, reflection of sound by bigger objects, ठीक है, बड़े ऑब्जेक्ट से, माउंटेन हो, बड़ी सी दीवार हो, कोई टावर हो, ऑब्जेक्ट से, ठीक है, वापस आए। मान लीजिए ये बड़ी सी दीवार है और मैंने यहाँ से बोला तो तरंगे गई, टकराई, वापस आई, इको हुआ ही नहीं, नहीं वापस आई। क्यों नहीं वापस आई? क्योंकि दोस्तों इसमें डिस्टेंस भी मैटर करता है कि आप कितनी दूर खड़े हैं। कम से कम, कम से कम आपको 17 मीटर दूर खड़ा होना है उस टावर से। कितनी दूर खड़ा होना है दोस्तों उस टावर से? 17 मीटर। तो minimum distance for echo is, लिख लीजिए आप, इसे नोट कर लीजिएगा, minimum distance for echo, minimum distance for echo. Echo के लिए मिनिमम डिस्टेंस क्या होता है दोस्तों? इको के लिए मिनिमम डिस्टेंस होता है 17 मीटर, और कभी एग्जैक्ट पूछने लगे तो सोलह पॉइंट, सोलह पॉइंट होता है ये दोस्तों छः मीटर, 16.6 मीटर। यानी प्रतिध्वनि के लिए बड़े ऑब्जेक्ट से साउंड टकराकर वापस आ जाता है हम पर, हमारे कानों तक वापस आता है टकराकर। जब आप देखते होंगे आप कुएं में, कभी कुएं में बोलते हैं तो आवाज़ लौट के आपके पास आती है, कभी बड़ी बड़ी आप गए होंगे किलों में घूमने तो आप बोलते होंगे तो आवाज़ वापस गूंजती है, दैट इज़ कॉल्ड गुंजन। इको मतलब प्रतिध्वनि, गुंजन होना, गुंजित होना आवाज़ का, तो वापस आती है वो आवाज़, हमें कुछ देर बाद सुनाई देती है वापस से लौटकर, दैट इज़ कॉल्ड इको। और इको के लिए अब इस क्लासरूम में अगर ये दीवार सामने की 17 मीटर से ज़्यादा होती तो इको होता, टकराकर आवाज़ वापस आती। 17 मीटर की दूरी नहीं होगी तो आवाज़ वापस नहीं आएगी। तो 17 मीटर का डिस्टेंस होना बहुत ज़रूरी होता है इको के लिए। एक चीज़ नोट करके लिखिएगा दोस्तों, कि ध्वनि के परावर्तन के कारण, due to refraction of sound, परावर्तन, रिफ्रैक्शन ऑफ साउंड, ध्वनि के परावर्तन के कारण, ध्वनि के परावर्तन के कारण, ठीक है दोस्तों, ध्वनि के परावर्तन के कारण sound travels faster in night, sound travel faster in night. तो दोस्तों फास्टर इन नाइट का मतलब आपसे पूछेंगे ध्वनि दिन की ध्वनि ध्वनि की गति दिन की अपेक्षा रात को ज़्यादा होती है, होती है, एक्चुअल बात है, ध्वनि की गति दिन की अपेक्षा रात को ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि due to refraction of sound. तो आप दोस्तों एक चीज़ याद रखिए कि ये जो नोट करके लिखा जा रहा है ये सब एग्जाम में आया हुआ है, रिफ्रैक्शन ऑफ साउंड के कारण ही ध्वनि की गति रात में ज़्यादा होती है दिन की अपेक्षा। और एक चीज़ और दोस्तों नोट करके लिखिएगा आप, मैं यहाँ लिख देता हूँ कि साउंड हमारे कान पर कितनी देर तक रहता है। कोई भी आवाज़ आई और थोड़ी देर बाद वो ख़त्म हो जाती है, हम सुन लेते हैं, उसके बाद वो वेव्स ख़त्म हो जाती है, कहीं और चली जाती है। तो हमारे कान पर उसका असर कितनी देर तक रहता है, तो लिखते हो persistence of sound, persistence, persistence of sound, of sound on eyes, on ears, sorry दोस्तों, ऑन ईयर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, persistence of sound on ears एक बटा दस सेकेंड। अब दोस्तों एक बटा दस सेकेंड से कुछ याद आया आपको कि बर्फ़ जब पानी में, बर्फ़ जब पानी, बर्फ़ का टुकड़ा पानी में तैरता है जब, तो उसका भी एक बटा दस भाग ही पानी के बाहर होता है, बाकी जो नौ बटा दस है वो पानी के अंदर होता है। तो एक बटा दस सेकेंड तक, एक सेकेंड के दसवें हिस्से तक कान तक में आवाज़ हमारे बनी रहती है, यानी persistence of sound one by ten second तक होता है, और बर्फ़ का टुकड़ा एक बटा दस वहाँ हिस्सा उसका पानी के ऊपर होता है। तो एक बटा दस दो तीन जगह रिलेट कर रहा है दोस्तों, याद रखिएगा आप। तो साउंड में आपने पढ़ लिया दोस्तों, उसकी इंटेंसिटी, उसकी क्वालिटी, उसकी पिच, फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड, और ये इंपॉर्टेंट जो भी था मैंने मार्क करके आपको बता दिया। वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों, लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं। और दोस्तों रिवाइज आप रोज़ किया कीजिए, हर रोज़ रिवाइज़ करेंगे तो आपको सारे टॉपिक्स क्लियर होते चले जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।